नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में बहुत अच्छे से होंगे। प्यारे बच्चों, कैसा लग रहा है आपको घर बैठकर शिक्षा ग्रहण करना, और वो भी अलग-अलग शिक्षकों के माध्यम से? जब आप अपने स्कूल जाते हैं तो आपके शिक्षक आपको जिस ढंग से पढ़ाते हैं, हो सकता है जो शिक्षा आप घर में बैठकर टेलीविज़न के माध्यम से ले रहे हों वो कुछ अलग रूप में हो। प्यारे बच्चों, कितना सरल कर दिया है इन तकनीकी माध्यमों ने विचारों का, शिक्षा का आदान प्रदान। सुबह-सुबह जब हम उठते हैं तो सारे विश्व की और स्थानीय जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? जी हाँ, अखबारों से। उसके बाद जैसे ही हम अपना टेलीविज़न ऑन करते हैं तो आप देखते हैं कि कितने ही समाचार चैनल हैं जिनके माध्यम से आप देश-विदेश के समाचारों को देख सकते हैं। और आजकल तो एक और माध्यम है बहुत ज़्यादा प्रचलित, जानते हैं? जी हाँ, मोबाइल की बात कर रही हूँ। छोटे से छोटा बच्चा भी जानता है कि किस तरीके से मोबाइल को चलाना है, कैसे इंटरनेट चलाना है, और कितना आसान कर दिया है इंटरनेट ने हमारी ज़िंदगी को। क्योंकि अगर सकारात्मक रूप से देखा जाए तो इंटरनेट के माध्यम से कितनी ही जानकारी, कितने ही खेल हम घर बैठे देख पाते हैं और कितनी ही शिक्षा हम विभिन्न प्रकार के शैक्षणिक यूट्यूब चैनलों से ले पाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज का जो हमारा विषय है वो भी इन्हीं माध्यमों से जुड़ा हुआ है। आज हम कक्षा सात की पाठ्यपुस्तक सामाजिक और राजनीतिक जीवन भाग दो का अध्याय संचार माध्यमों को समझना पढ़ेंगे और जानेंगे कि हमारी जिंदगी में इन संचार के माध्यमों की क्या भूमिका है। हम ये भी जानेंगे कि भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में संचार माध्यम कैसे काम करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं ये रुचिकर अध्याय। सबसे पहले समझते हैं कि संचार माध्यम क्या होते हैं।
सूचनाओं का आदान प्रदान करने वाले साधन जैसे रेडियो, टेलीविज़न, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ और इंटरनेट आदि। प्यारे बच्चों, स्थानीय मेले की दुकान से लेकर टीवी के कार्यक्रम तक जो आप देखते हैं, इन सबको संचार माध्यम यानी मीडिया कहा जाता है। मीडिया अंग्रेजी के मीडियम शब्द का बहुवचन है और इसका तात्पर्य उन विभिन्न तरीकों से है जिनके द्वारा हम समाज में विचारों का आदान प्रदान करते हैं। मीडियम का अर्थ है माध्यम, क्योंकि मीडिया का संदर्भ संचार माध्यमों से है, इसलिए हर चीज़ जैसे फ़ोन पर बात करने से लेकर टीवी पर शाम के समाचार सुनने तक को मीडिया कहा जाता है। टीवी, रेडियो और अखबार संचार माध्यमों के ऐसे रूप हैं जिनकी पहुंच लाखों लोगों तक है, देश और विदेश के जनसमूह तक है, इसलिए इन्हें जनसंचार माध्यम या मास मीडिया भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, संचार माध्यम और तकनीक का आपस में क्या संबंध है, इसे हम निम्नलिखित बिंदुओं से समझ सकते हैं। पहला बिंदु है, तकनीक और मशीनों में परिवर्तन लाकर उन्हें अत्याधुनिक बनाने से संचार माध्यमों को अधिक लोगों तक पहुंचाने में सहायता मिलती है। इससे ध्वनि और चित्रों में गुणवत्ता में सुधार आता है। तकनीक में परिवर्तन से हमारे जीवन के बारे में सोचने का ढंग भी परिवर्तित हो जाता है। इसका सामान्य सा उदाहरण यही है कि जैसे पहले आप एक कक्षा में बैठकर अपने शिक्षक से समझते थे, वैसे आज आप टेलीविज़न के सामने बैठकर ऐसे शिक्षकों से पढ़ सकते हैं जो कि आपके शिक्षक से थोड़ा हटकर पढ़ाते हैं। या आप आज यूट्यूब या अन्य माध्यमों के द्वारा भी अपनी पढ़ाई को और बेहतर ढंग से कर सकते हैं। तकनीक के परिवर्तन से टेलीविज़न में प्रदर्शित चित्र सैटेलाइट या केबल के जाल के माध्यम से बहुत दूर के क्षेत्र तक पहुंचाए जा सकते हैं।
तकनीक की वजह से हम विश्व के अन्य भागों के समाचार और मनोरंजक कार्यक्रम भी देख पाते हैं। तकनीक में परिवर्तन के कारण हम अनेक प्रकार के खेलों का सीधा प्रसारण भी टेलीविज़न, रेडियो या इंटरनेट के माध्यम से देख पाते हैं। प्रिय बच्चों, आप सभी जानते हैं कि व्यक्ति अनेक तरह के व्यवसाय अपनाता है। संचार का साधन या संचार के माध्यम भी पैसे से उसी प्रकार जुड़े हुए हैं। संचार के माध्यमों पर पैसे का क्या प्रभाव पड़ता है, आइए इसे अच्छे से समझते हैं। जनसंचार द्वारा उपयोग में लाई जाने वाली विभिन्न तकनीकें अत्यंत खर्चीली हैं। जरा सोचिए कि टीवी स्टूडियो जहाँ पर रिकॉर्डिंग होती है, वहाँ एक समाचार वाचक बैठता है। कितनी लाइटें लगी होती हैं, कितने लोग ध्वनि को रिकॉर्ड करने में लगे होते हैं, कितने यंत्र प्रयोग में लाए जा रहे होते हैं। इसके अलावा जब ये सब रिकॉर्ड हो जाता है तो संप्रेषण के लिए सैटेलाइट की भी आवश्यकता पड़ती है। और इन सबसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन संचार माध्यमों पर कितना पैसा जो है वो खर्च होता है। जनसंचार माध्यम निरंतर बदलते रहते हैं। नवीनतम तकनीक जुटाने के लिए बहुत अधिक धन की आवश्यकता होती है। लेकिन यहाँ मैं आपको यह भी बता दूं प्रिय बच्चों कि कभी-कभी जनसंचार माध्यम धन कमाने के तरीकों के बारे में भी सोचते रहते हैं। एक तरीका जिसके द्वारा जनसंचार माध्यम धन अर्जित करता है वह है विज्ञापन। जी हाँ, विज्ञापन। बहुत सारी वस्तुओं के विज्ञापन आप अपने टेलीविज़न पर, रेडियो पर या फिर इंटरनेट के अन्य माध्यमों पर भी देखते हैं। इन विज्ञापनों के माध्यम से आप अपने कार्यक्रम में जब तल्लीन होते हैं, उसे देख रहे होते हैं, तो कहीं ना कहीं ये दिए गए विज्ञापन आपको प्रभावित करते हैं।
और जनसंचार के जिस माध्यम के द्वारा ये विज्ञापन दर्शाए जा रहे होते हैं, उनके लिए ये धन अर्जित करने का काम भी करते हैं। प्रिय बच्चों, आपके लिए यह जानना भी आवश्यक है कि कभी-कभी विज्ञापन मात्र धन कमाने का विषय नहीं होते। कभी-कभी देश हित के लिए अनेक तरह के विज्ञापन भी प्रसारित किए जाते हैं। जैसे अक्सर आपने टेलीविज़न पर पोलियो से संबंधित, स्वच्छता से संबंधित या कोविड 19 की स्थिति में अनेक ऐसे विज्ञापनों को देखा होगा जो जनहित में जारी किए जाते हैं। प्यारे बच्चों, भारत एक विशाल लोकतंत्र है और जनसंचार के माध्यम कहीं ना कहीं इसे प्रभावित करते हैं, यानी जनसंचार माध्यम और लोकतंत्र में आपस में गहरा संबंध है। लोकतंत्र में देश और संसार के बारे में समाचार देने और उनमें होने वाली घटनाओं पर चर्चा करने में संचार माध्यमों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। उदाहरण के लिए संचार माध्यमों से नागरिक जन महत्वपूर्ण विषयों को समझ सकते हैं। किस चीज़ का देश में विरोध करना है, किस चीज़ के निदान के लिए किसे लिखना है और किस तरीके से अगर कोई सरकार विरोधी अभियान चलाना है तो उसे आम जन तक कैसे पहुंचाया जाए, यह जनसंचार के माध्यम हमें बखूबी सिखाते हैं। और प्रिय बच्चों, आजकल तो वैसे भी इंटरनेट का युग है। आप संचार के हर माध्यम पर देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं इन सभी विषयों का या राजनीति का जनसंचार माध्यमों से सीधा संबंध है। जानकारी देने के संबंध में संचार माध्यमों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और किसी विषय की संतुलित जानकारी कैसे जुटाई जाती है, यह भी जनसंचार के माध्यमों से हमें आसानी से पता चल जाता है। जनसंचार के माध्यम राजनीति और लोकतंत्र में जनता के पक्ष और विपक्ष दोनों ही हितों को ध्यान में रखते हुए जानकारी प्रदान करते हैं और अक्सर एक संतुलित रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं। प्रिय बच्चों, आइए जानते हैं संतुलित रिपोर्ट क्या होती है।
संतुलित रिपोर्ट वह रिपोर्ट होती है जिसमें किसी भी विषय पर हर दृष्टिकोण से चर्चा की जाती है। फिर पाठकों को स्वयं अपनी राय बनाने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाता है। संतुलित रिपोर्ट लिख पाना संचार माध्यमों के स्वतंत्र होने पर निर्भर करता है। जब संचार माध्यमों के द्वारा दिए जाने वाले समाचारों को कोई भी नियंत्रित या प्रभावित नहीं करता तो उसे स्वतंत्र संचार माध्यम कहते हैं। समाचार का विवरण देने में यदि कोई व्यक्ति निर्देश देता है तो उसमें उसे क्या बताना है, क्या नहीं बताना है, ऐसी रिपोर्ट संतुलित नहीं हो सकती। लोकतंत्र में स्वतंत्र संचार माध्यमों का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। संचार के माध्यमों की जानकारी विश्वसनीय होनी आवश्यक है। सच्चाई तो यह है कि संचार माध्यम स्वतंत्र नहीं है। प्रिय बच्चों, आइए जानते हैं सेंसरशिप क्या है। जब सरकार समाचार के किसी अंश, फ़िल्म के किसी दृश्य या गीत की किसी अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुँचने में रोक लगाते हैं तो इसे सेंसरशिप कहा जाता है। भारत के इतिहास में ऐसे अनेक समय आए हैं जब सरकार ने संचार माध्यमों के ऊपर सेंसर लगाया। इसमें सबसे बुरा समय सन 1975 से 1977 के बीच का आपातकालीन समय था। प्रिय बच्चों, आपने अक्सर भी सुना होगा कि कभी-कभी हम जानते हैं या समझते हैं कि किसी फिल्म को सेंसर बोर्ड ने पास नहीं किया या किसी सीन को सेंसर बोर्ड ने काट दिया, तो यहाँ ये बात समझ लेनी आवश्यक है कि सेंसरशिप के माध्यम से जो विवादित सीन या कोई विवादित फिल्मांकन होता है, उसे किसी विशेष गाने अथवा विशेष नाटक अथवा किसी विशेष फिल्म से हटा दिया जाता है। प्रिय बच्चों, सामान्य ज़िंदगी में टेलीविज़न सामान्य संचार का माध्यम है और वर्तमान में भारत में लगभग हर घर में देखा जाता है।
टेलीविज़न के कारण हम अपने आप को विश्व समाज का एक सदस्य समझने लगे हैं। टेलीविज़न में प्रदर्शित चित्र सैटेलाइट या केबल के विस्तृत जाल के माध्यम से अत्यंत सुदूर क्षेत्रों तक पहुंचाए जाते हैं, जिसके कारण हम संसार के अन्य भागों के समाचार और मनोरंजक कार्यक्रम देख पाते हैं। और आजकल तो विभिन्न शिक्षा के चैनलों के माध्यम से शिक्षा की सामग्री भी घर बैठे विद्यार्थियों तक पहुंचाई जाती है, जिससे अनेक विद्यार्थी देश के विभिन्न शिक्षकों से अपने विषयों को समझ पाते हैं। तो देखा बच्चों, कितना आसान हो गया है टेलीविज़न के माध्यम से पढ़ना और शिक्षा ग्रहण करना। इससे संबंधित एक और विषय है, वो ये कि संचार माध्यम ही एजेंडा तय करते हैं। संचार माध्यम कुछ विशेष विषयों पर ध्यान केंद्रित करके हमारे विचारों, भावनाओं और कार्यों को प्रभावित करते हैं और हमारा ध्यान उन विषयों की ओर आकर्षित करते हैं जो हमारे जीवन पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालने और हमारे विचारों को निर्मित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। प्राय यह कहा जाता है कि संचार माध्यम ही हमारा एजेंडा तय करते हैं। प्रिय बच्चों, आप अक्सर भी अपने जीवन में देखते होंगे कि जो विषय हमारी ज़िंदगी से सीधे तौर पर जुड़े हों, संचार माध्यमों पर भी वो विषय छाए रहते हैं। और संचार माध्यम चाहे वो कोई भी हो, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, सभी में समसामयिक विषयों को महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। प्रिय बच्चों, प्रजातंत्र के नागरिक के रूप में हमारे जीवन में संचार माध्यम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि संचार माध्यमों के द्वारा हम सरकार के कार्यों और संबंधित विषयों के बारे में सुनते हैं। संचार माध्यम निश्चित करते हैं कि किन बातों पर हमारा ध्यान आकर्षित किया जाना चाहिए। संचार माध्यम किसी घटना की खबर को उस हिसाब से छापते हैं जैसा हम उसे चाहते हैं।
प्रिय बच्चों, सामान्यतः जब आपके घर में अखबार आता है तो आप अखबार का वह पन्ना पढ़ना अधिक पसंद करते हैं जो स्थानीय होता है, अर्थात जिसमें स्थानीय समाचार दिए होते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि व्यक्ति हमेशा उन मुद्दों को पढ़ना और देखना चाहता है जो उसके आसपास घटित हो रहे होते हैं। यही वजह है कि जब हम टेलीविज़न देखते हैं तो केबल के माध्यम से भी हम कई बार स्थानीय समाचारों को सुनना ज़्यादा पसंद करते हैं। शायद इसीलिए स्थानीय संचार के माध्यम लोगों के बीच में ज़्यादा प्रचलित हैं और आजकल तो यूट्यूब या इंटरनेट के माध्यम से भी विभिन्न चैनल आपके आसपास या स्थानीय समाचारों को या स्थानीय जानकारी को आप तक पहुंचाते हैं। तो प्यारे बच्चों, देखा आपने कि किस तरह से संचार के सभी माध्यम हमारे लिए कितने मायने रखते हैं और ये कैसे काम करते हैं, ये भी आपने देखा। भारत जैसे विशाल लोकतंत्र में राजनीतिक तौर पर इनका क्या महत्व है, यह भी आपने जाना। प्यारे बच्चों, आइए इसी पाठ के संदर्भ में कुछ प्रश्नों के उत्तर जानते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, संचार माध्यम किसे कहते हैं? प्रिय बच्चों, सूचनाओं का आदान प्रदान करने वाले साधन जैसे रेडियो, टेलीविज़न, समाचार पत्र, पत्रिकाएँ, इंटरनेट आदि को संचार माध्यम कहा जाता है। अगला प्रश्न, सेंसरशिप क्या है? प्यारे बच्चों, जब सरकार समाचार के किसी अंश, फ़िल्म के किसी दृश्य या गीत की किसी अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुँचने से प्रतिबंधित करती है तो उसे सेंसरशिप कहा जाता है। अगला प्रश्न, मीडिया से क्या अभिप्राय है? प्यारे बच्चों, मीडिया से अभिप्राय उन तरीकों से है जिनके द्वारा हम समाज में विचारों का आदान प्रदान करते हैं। तो प्यारे बच्चों, देखा आपने कितना अच्छा लग रहा है आपको टेलीविज़न के माध्यम से घर बैठकर शिक्षा ग्रहण करना।
और सभी संचार के माध्यम जो हमारी ज़िंदगी को इसी तरीके से प्रभावित कर रहे हैं, चाहे वो टेलीविज़न हो, इंटरनेट हो, समाचार पत्र हो, पत्रिकाएं हो, इन्होंने एक विशेष प्रकार का बदलाव हमारी ज़िंदगी में ला दिया है। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि ये अध्याय आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। गृह कार्य के तौर पर आप भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में संचार माध्यमों की क्या सकारात्मक भूमिका हो सकती है, उसका अध्ययन करेंगे और इन्हीं विषयों को, इन्हीं बिंदुओं को लिखने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।